हेलो एवरीवन, अभी हम लोग class 11th hindi में aaroh बुक से chapter jamun ka ped के प्रश्न अभ्यास को देखेंगे। इसमें पाठ के साथ में पहला प्रश्न है, बेचारा jamun ka ped कितना फलदार था और इसकी जामुनें कितनी रसीली होती थीं। इसमें दो प्रश्न हैं। पहला प्रश्न का है, ये संवाद कहानी के किस प्रसंग में आए हैं? और ख है, इससे लोगों की कैसी मानसिकता का पता चलता है। इसमें सबसे पहले क का उत्तर लिखेंगे, यह संवाद जामुन के पेड़ के उखड़कर गिरने से संबंधित है। जब लोग पेड़ के नीचे दबे आदमी की चिंता करने के बजाय जामुन के पेड़ की प्रशंसा में चर्चा करते हैं। तो देखिए, संवाद तब आता है जब सेक्रेटरिएट के लान में जो jamun ka ped है वो गिर जाता है और लोग दबे हुए आदमी को बचाने के बजाय इस पेड़ और इस पेड़ के फल की तारीफ़ें करने लगते हैं। अब इससे लोगों की कैसी मानसिकता का पता चलता है, ख का उत्तर लिखेंगे, इससे लोगों की मतलबी मानसिकता का पता चलता है। सरकारी लोग जामुन के पेड़ से मिलते लाभ के कारण उसके गुण गाते हैं, उन्हें उसमें दबे आदमी के पीड़ा से कोई लेना देना नहीं है। देखिए, इससे लोगों की मतलबी मानसिकता और केवल अपने फ़ायदे के बारे में सोचने का पता चलता है। उनको दूसरे आदमी के सुख दुख से, जीवन मरण से कोई लेना देना नहीं होता है। इसमें दूसरा प्रश्न है, दबा हुआ आदमी एक कवि है, यह बात कैसे पता चली और इस जानकारी का फाइल की यात्रा पर क्या असर पड़ा? तो देखिए, इसका उत्तर लिखेंगे, दबा हुआ आदमी एक कवि है, यह बात तब पता चली जब माली से खिचड़ी खाते हुए दबे हुए आदमी ने मिर्जा गालिब का एक शेर कहा था। इस जानकारी के कारण फाइल एग्रीकल्चर और हॉर्टिकल्चर विभाग की जगह कल्चरल डिपार्टमेंट को दे दी गई, जिसके बाद भी पेड़ को काटना संभव न हुआ। तो देखिए, दबा हुआ आदमी एक बार माली के आगे में एक शेर पढ़ देता है, जिसको सुनकर माली उसको पूछता है, क्या तुम कवि हो? और वो हाँ बोल देता है। इससे पता चलता है कि वो कवि है, जिसके कारण उसकी फाइल और अटक जाती है और पेड़ कट नहीं पाता है। अगला प्रश्न है, कृषि विभाग वालों ने मामले को हॉर्टिकल्चर विभाग को सौंपने के पीछे क्या तर्क दिया? इसका उत्तर लिखेंगे, कृषि विभाग वालों ने तर्क दिया कि jamun ka ped फलदार वृक्ष है, इसलिए यह मामला हॉर्टिकल्चर विभाग के अंतर्गत आता है, उन्हें ही इस विषय में फैसला लेना चाहिए। यह शासकीय कार्यप्रणाली में मानवीय संवेदनहीनता को बताता है। देखिए, वो लोग कोई भी जिम्मेदारी से काम करना नहीं चाहते थे, जैसे कि हमारे सरकारी विभागों में होता है, एक विभाग से दूसरे विभाग में फाइल दौड़ती रहती है और काम हो नहीं पाता है, यहाँ तक कि आम आदमी मर जाता है। अगला प्रश्न है, इस पाठ में सरकार के किन किन विभागों की चर्चा की गई है और पाठ से उनके बारे में क्या अंदाज़ा मिलता है? इसका उत्तर लिखेंगे, इस पाठ में सरकार के सेक्रेटरिएट, हार्टिकल्चर, एग्रीकल्चर, मेडिकल और कल्चरल विभागों की चर्चा की गई है। इनमें से कोई भी विभाग सही ढंग से अपना काम नहीं करता है। सभी अपने कामों को दूसरे विभागों पर टालते हैं। उन्हें एक आदमी के जीने मरने से कोई लेना देना नहीं है। इनमें काम करने वाले कर्मचारी केवल अपने व्यक्तिगत लाभ के बारे में सोचते हैं। अगला प्रश्न है, कहानी में दो प्रसंग ऐसे हैं जहां लोग पेड़ के नीचे दबे आदमी को निकालने के लिए कटिबद्ध होते हैं। ऐसा कब कब होता है और लोगों का यह संकल्प दोनों बार किस किस वजह से भंग हो जाता है? देखिए, भंग होना माने टूट जाना। इसके उत्तर में लिखेंगे पहला प्रसंग, पहली बार जब माली की सलाह पर वहाँ इकट्ठी भीड़ पेड़ हटाकर दबे हुए आदमी को बाहर निकालना चाहती है तो सुपरिटेंडेंट वहाँ आकर उन्हें रोक देता है और ऊपर के अधिकारियों से पूछने की बात कहता है। इस प्रकार पहली बार संकल्प भंग हो जाता है और पेड़ कट नहीं पाता है। दूसरे प्रसंग में लिखेंगे, दूसरी बार जब कुछ मनचले किस्म के क्लर्क सरकारी फैसले के इंतजार के बिना पेड़ को स्वयं हटा देना चाहते थे, उसी समय सुपरिटेंडेंट फाइल लेकर भागा भागा आया और कहा कि हम खुद इस पेड़ को नहीं हटा सकते, यह पेड़ कृषि विभाग के अधीन है। इस प्रकार दूसरी बार संकल्प भंग हो जाता है। अगला प्रश्न है, यह कहना कहाँ तक युक्ति संगत है कि इस कहानी में हास्य के साथ साथ करुणा की भी अंतर्धारा है? अपने उत्तर के पक्ष में तर्क दें। तो इसका उत्तर लिखेंगे, इस कहानी में पाठक के मन में हंसी के साथ दबे हुए आदमी पर दया भी आती रहती है। फाइल का इधर उधर होना और सरकारी कर्मचारियों का व्यवहार जहां पढ़ने वाले के मन में हंसी का भाव लाता है, वहीं दूसरी तरफ जब हर रात माली उस दबे हुए आदमी को खाना खिलाता है तो मन में करुणा का संचार होता है। तो देखिए, जिस प्रकार से इसको लिखा गया है ना, एक तरफ तो हंसी आता है, दूसरी तरफ मन रोने लगता है कि देखो इस लोकतंत्र में, इस सरकारी मायाजाल में एक गरीब आदमी कितना दुख पाता है। अगला प्रश्न है, यदि आप माली की जगह होते तो हुकूमत के फैसले पर इंतज़ार करते या नहीं? अगर हाँ तो क्यों और नहीं तो क्यों? इसका उत्तर लिखेंगे, इसको अपने अनुसार लिखना है। यदि मैं माली की जगह होता तो मैं हुकूमत के फैसले का इंतज़ार नहीं करता, क्योंकि मानव जीवन सरकारी कार्यवाही से अधिक महत्वपूर्ण है। मैं सबसे पहले दबे हुए व्यक्ति को निकाल कर उसका इलाज करवाता। सरकारी नियम इतने पेचीदा होते हैं कि उसमें उलझकर व्यक्ति का सारा जीवन नष्ट हो जाता है। अब आखिर में इस एमसीक्यू क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट करके बताना है। पेड़ काटने का अंतिम आदेश किसने दिया? ऑप्शन ए है सुपरिटेंडेंट ने, बी है मंत्री ने, सी है सचिव ने और डी है प्रधानमंत्री ने। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को काफ़ी पसंद आया होगा। Thank you for watching.